Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए दही वड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ। इससे पहले भी मैंने दही वड़े की रेसिपी शेयर करी थी अपने चैनल पे, जिसमें बिल्कुल परफेक्ट तरीका मैंने बताया कि आप कैसे बिल्कुल स्पॉन्जी soft dahi vada बना सकते हैं। उस वीडियो में मैंने कई सारे टिप्स भी शेयर करे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो है वो। बट आज जो मैं दही बड़े बना रही हूँ ना, उसमें मैं चार मेथड आपको बताऊंगी कि आप घर पे कैसे दही बड़े बना सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, जैसे कि गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और रमज़ान भी चल रहे हैं, तो हर घर में ज़्यादातर दही बड़े बनते ही हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पूरा वीडियो देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए ज़रा बात नहीं करते हैं और मेरे किचन में चल के ये बढ़िया सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, दही वड़े बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप लिया है उड़द की दाल। तो ये स्प्लिट उड़द की दाल है। उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर आधा कप ले रही हूँ पीली मूंग की दाल। आज हम दोनों दालों को मिक्स करके बनाएंगे। तो आधा कप उड़द की दाल है और आधा कप मूंग की दाल है। इसमें पानी डाल देंगे और अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे इसे तीन चार बार, और पानी डाल के इसको सोक करने के लिए छोड़ देंगे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो मैंने दाल भिगोई थी वो पाँच घंटे के लिए अच्छी तरह से भीग गई थी। मैंने पानी सारा ड्रेन कर दिया है। अब हमने मिक्सी का जो बड़ा वाला जार होता है उसमें आधी दाल डाल दी है और इसे अब आपको पीसना है। तो यहाँ पर कोशिश करिएगा कि विदाउट पानी आप इसे पीसें, और अगर आपको लग रहा है कि आपको पानी डालने की ज़रूरत पड़ रही है तो एक या दो टेबल स्पून ही पानी आपको यहाँ पर डालना है। तो देखिए, यहाँ पर दाल मैंने पीस ली है। ये देखने में आपको लग रही है बिल्कुल चिकनी है, बिल्कुल स्मूथ है, पर बिल्कुल नहीं। जब आप इसे छुएंगे तो हल्का सा दरदरापन इसमें रहेगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, दही बड़ों के लिए हम बिल्कुल भी स्मूथ बैटर नहीं बनाते हैं, पेस्ट नहीं बनाते हैं, थोड़ा सा दरदरापन होना चाहिए। यहाँ पर मैंने जब मिक्सी में अपनी दाल को पीसा था तो थोड़ा थोड़ा रुक रुक के चलाया था ताकि जो मिक्सी है वो ज़्यादा गर्म ना हो जाए, इसीलिए मैंने यहाँ पर और पूरा टोटल मैंने यहाँ पर सिर्फ तीन टेबलस्पून पानी का ही यूज़ किया है इतनी दाल को पीसने में। तो देखिए, यहाँ पर दूसरा बैच भी डाल दिया है मैंने। देखिए, पानी आपके सामने ही डाला है और उसको भी पीस लिया है। तो देखिए, अब आप देख सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी देखिए, बिल्कुल थिक है, बिल्कुल पानी नहीं है, वाटरी नहीं होना चाहिए। अब आपको क्या करना है, इसमें आपको अब फेंटना है। तो इतनी दाल है हमारी। अब हमारा मेन काम होता है वो है फेंटने का। जितना अच्छा आप अपनी दाल को फेंटेंगे उतनी ही बढ़िया सॉफ्ट स्पंजी आपके दही बड़े बनकर रेडी हो जाएंगे। तो तकरीबन इसे कंटिन्यूस आठ से दस मिनट के लिए आपको फेंटना है। आप चाहें तो हाथों का इस्तेमाल करें या स्पून का, स्पैचुला का, या फिर विस्क का, या फिर आप यहाँ पर इलेक्ट्रिक बीटर जो होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं।
तो देखिए अब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि यहाँ पर मैंने दो लीटर पानी को गर्म कर रखा था, उसमें एक टीस्पून डाल दिया था नमक और वन फोर टीस्पून हींग डाला है। हींग मैंने इसलिए डाला है क्योंकि हम दाल से बना रहे हैं वड़ा, तो डाइजेशन के लिए हींग बहुत अच्छा होता है। मिक्स करके कवर करके रख दिएगा, पानी को ठंडा होने मत दिएगा, पानी गुनगुना गर्म होना चाहिए। और यहाँ पर आप देखिए मैं दाल को भी फेंट रही हूँ बहुत बढ़िया तरीके से। आठ से दस मिनट कंटिन्यूसली फेंटना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है दही बड़ों के लिए। अगर आपने दाल को अच्छी तरह से फेंटा नहीं ना तो आपके जो दही बड़े हैं वो बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं बनेंगे। और एक और बात का ध्यान रखना है, देखिए कितना फ्लफ़ी हो गया है। जब आप फेंटेंगे तो एक ही डायरेक्शन में आपको अपनी दाल को फेंटना है, तभी उसमें एयर फॉर्मेशन होगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने दस मिनट के लिए दाल को फेंट लिया था। अब मैं यहाँ पर एक टेस्ट करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने पानी में डाला और ये जो दाल है वो अंदर डूब नहीं रही है, मतलब इसमें अच्छी तरीके से एयर फॉर्मेशन हो गया है, इसलिए वो पानी के ऊपर तैर रही है। तो यहाँ पर जो हमारी दाल है ना बहुत बढ़िया तरीके से रेडी हो गई है, बिल्कुल फ्लफ़ी हो गई है, बहुत लाइट हो गया है इसका वेट, तभी ये पानी में तैर रही थी। तो ये एक छोटा सा टेस्ट है कि आपकी दाल रेडी है कि नहीं, आपको पानी में डाल के देखना है। अगर वो ऊपर तैर रहा है तो इसका मतलब आपकी जो दाल है बिल्कुल परफेक्टली डन है। तो चलिए अब हम लोग अपने वड़ों को तैयार कर लेते हैं फ्राई करके। तो देखिए यहाँ पर पैन में मैंने तेल को गरम कर रखा है, यहाँ पर हम डीप फ्राई कर रहे हैं वड़ों को। तो ये बहुत ही बेसिक और पुराना मेथड है हमारा दही वड़ों को बनाने का। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपसे बोला कि मैं चार मेथड आपके साथ शेयर करूँगी, तो उनमें से सबसे पहला मेथड है ये जो सबसे पुराना है वड़ों को फ्राई करने का। तो देखिए यहाँ पर मैं छोटे-छोटे वड़े ही डाल रही हूँ, क्योंकि जब ये फ्राई होंगे और जब ये पानी में जाएंगे सोख होने के लिए तो इनका साइज़ थोड़ा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर मैं छोटे-छोटे से वड़े यहाँ पर इस तरीके से तोड़ रही हूँ। आप देखिए बहुत आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं। फ्लेम आपका मीडियम पे होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। हाई फ्लेम पे कभी भी अपने वड़ों को फ्राई मत करिएगा, वरना वो बाहर से तो ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो देखिए धीरे धीरे से वो सिजल हो रहे हैं, फ्राई हो रहे हैं। बिल्कुल भी एक मिनट तक आपको छूना नहीं है क्योंकि वो सेट हो रहे हैं नीचे से। एक से दो मिनट के बाद ही आप उन्हें टर्न करिएगा, ओवर क्राउड मत करिएगा। तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, बहुत अच्छी रेसिपी है दोस्तों। बिल्कुल सॉफ्ट स्पंजी हमारे दही बड़े बनकर रेडी हो जाएंगे। तो मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। एक मिनट के बाद हम इसको पलटेंगे। अब आप देख सकते हैं ये साइज़ से अपने बड़े होते जा रहे हैं। मैंने छोटे-छोटे से डाले थे और अब आप देखिए इनका साइज़ बड़ा हो रहा है क्योंकि इसके अंदर एयर फॉर्मेशन हुआ है जो कि हमारी दाल को फुला रहा है। तो देखिए यहाँ पर अभी मेरे को एक मिनट हो गया है, एक मिनट से ऊपर हो गया था थोड़ा सा। तो अब मैंने इन सबको टर्न कर दिया, इन सब का साइड चेंज कर दिया और हर तरफ से आप इन्हें गोल्डन, लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक आपको फ्राई करना है। तो तकरीबन इसे फ्राई होने में चार से पाँच मिनट लगेगा। बीच बीच में आप इसे रोटेट करते रहिएगा ताकि हर जगह से इक्वली फ्राई हो जाइए। तो देखिए ना कितने अच्छे लग रहे हैं, बहुत बढ़िया लग रहे हैं। और जब ये फ्राई होकर आते हैं ना तो भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक बैच दही वड़ों का बनकर रेडी हो गया है। तो बस अब मैं इसे निकाल लेती हूँ ऑयल से। ऑयल से निकालने के बाद हम तुरंत ही इसे डायरेक्ट गर्म पानी में ही डालेंगे। तो ध्यान रखिएगा, पहले आप एक प्लेट में निकालें और तुरंत ही इसे फिर गर्म पानी में डाल दिएगा। तो मैं दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पर पानी अच्छी तरीके से गर्म था, गुनगुना गर्म है, ज़्यादा गर्म खौलता हुआ पानी मत यूज़ करिएगा। वड़े डाल देने हैं और इसे ढक कर रख दीजिए एक घंटे के लिए। अब देखिए यहाँ पर जो स्टार्टिंग में अपनी अपनी दाल को फेंटा था उसमें से आधी दाल मैंने यहाँ पर निकाल के रखी थी। ये बहुत अच्छे तरीके से फिटी हुई दाल है। अब मैंने यहाँ पर आधा टीस्पून इनो डाल दिया, ये रेगुलर इनो है, आप यहाँ पर कोई सा भी फ्लेवर वाला इनो नहीं यूज़ करेंगे। एक टीस्पून पानी डाल दिया और इसको अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने मिक्स कर लिया। इससे क्या होगा, जो आपके वड़े हैं ना वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट बनेंगे। तो यहाँ पर ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते इनो तो बेशक मत डालिए, बस अपनी दाल को आठ से दस मिनट के लिए फेंट लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप जो केक वगैरह में यूज़ होता है सोडा ना, बेकिंग सोडा, आप वो भी डाल सकते हैं। तो देखिए अब मैं बनाने जा रही हूँ दही वड़े कटोरियों में। जी हाँ, कटोरियों में हम दही वड़े बनाएंगे। तो देखिए ये जो स्टील की कटोरियाँ है ना, ज़्यादातर हर घर में आपको मिल जाएंगी, या फिर आप कोई सी भी छोटी साइज़ की कटोरियाँ लिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे ग्रीस कर लिया था ताकि जो हमारी दाल है ना जब स्टीम होकर आएगी तो इसमें चिपके ना। अब यहाँ पर देखिए मैं दो दो टीस्पून इसमें दाल डाल रही हूँ जो हमने फेंट के रखी हुई है। तो आप देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ थोड़ा थोड़ा ही दाल डालना है, ऐसे फैलाइएगा मत, और इसको थोड़ा सा ऐसे फ्लैट कर दीजिए। तो जिस तरीके से मैं कर रही हूँ बस काफ़ी है उतना। तो बस अब हम इसे स्टीम करेंगे तो ये बिल्कुल ही ऑयल फ्री रहेगा, हम इसे फ्राई नहीं कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्टीमर रखा हुआ है और इसमें अब हम अपनी कटोरियाँ रख देंगे स्टीम होने के लिए। तो ध्यान रखिएगा हाई फ्लेम पे स्टीम किया जाता है। हाई फ्लेम पे आप इसे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करिएगा। तो चलिए जब तक हमारे वड़े स्टीम हो रहे हैं ना, हम यहाँ पर स्वीट yogurt बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो कप दही डाला है बोल में। अब मैंने यहाँ पर डाल दिया है दो टेबलस्पून शुगर। आप चाहें तो पाउडर्ड शुगर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर दो टेबलस्पून शुगर डाल दिया है चीनी। आधा टीस्पून यहाँ पर मैंने डाल दिया है नमक। नमक थोड़ा कम डालिएगा। और यहाँ पर मैं वन फोर्थ कप डाल रही हूँ दूध। अगर आप चाहते हैं आपकी चाट में या दही वड़ों में आपका जो दही है बिल्कुल क्रीमी लगे, तो उसमें आपको एक काम करना है कि कभी भी पानी ऐड ना करें दही में, हमेशा आप दूध का इस्तेमाल करें। तो इस दही में मैंने वन फोर्थ कप दूध का इस्तेमाल किया था और अच्छी तरीके से फेंट लिया था। तो यहाँ पर मैं कैमरे में दिखा नहीं पाई आपको। तो बस यहाँ पर मिक्स कर लिया है। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया सा इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया हो गया, बिल्कुल क्रीम का जैसा।
तो बस इसे कवर करके हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये ठंडी रहे। तो देखिए यहाँ पर 10 मिनट से ज़्यादा हो गया था, टोटल 12 मिनट हो गया है। यहाँ पर जो हमारे वड़े हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से कुक हो गए हैं, बिल्कुल क्लीन आया है देखिए फोर्क। तो बस अब मैं इसे निकाल लूँगी और 2-3 मिनट के लिए इसे ठंडा होने के लिए दूँगी, उसके बाद इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो जब तक वो ठंडा हो रहा है तो अब हम लोग बनाते हैं अपने दही बड़े Idli Ke Bartan में। तो देखिए यहाँ पर मैंने ग्रीस कर लिया था इडली के मोल को और यहाँ पर छोटे-छोटे बॉल्स में इस तरीके से रखती चली जा रही हूँ। तो यहाँ पर ग्रीस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारा जो मोल्ड है ये स्टील का है, अगर आप इसे ग्रीस नहीं करेंगे तो ये चिपक जाते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर हल्के से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अगर आप नॉन स्टिक का इडली का मोल्ड है तो उसमें ग्रीस करने का ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर इसको भी मैंने रख दिया है स्टीम होने के लिए हाई फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए हम उसे स्टीम करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो अब मैं इसे डीमोल्ड करके दिखाती हूँ। देखिए आसानी से निकल आया, देखिए ना कितना सॉफ्ट। मैं इसको अभी ज़्यादा दबा भी नहीं रही हूँ क्योंकि अगर मैंने दबाने गई तो ये टूट जाएंगे। तो बस अब मैं इसे रख दूँगी पानी के अंदर, इसको पानी के अंदर डाल देंगे। पानी जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि आपके गुनगुने होने चाहिए। तो यहाँ पर सारे मैं अपने जो स्टीम किए हुए वड़े हैं ना वो पानी में डाल दूँगी तो ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल हल्का सा बस आपको चम्मच घुमाना है और ये अपना आप ही डीमोल्ड हो जाएंगे। तो बहुत अच्छा ट्रिक है, अगर आप इस तरीके से खाना चाहते हैं दही बड़ों को तो खा सकते हैं। इनके टेस्ट में कोई भी कमी आपको पता ही नहीं चलेगा जब आप इन्हें सर्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर 12 मिनट हो गया है और जो हमने Idli Ke Bartan में अपने दही वड़े रखे थे ना वो भी कुक हो गए हैं। तो बस इन्हें भी अब मैं निकाल लेती हूँ। ये भी बहुत आसान तरीके से निकल के आ जाते हैं क्योंकि हमने यहाँ पर हल्का सा ऑयल ग्रीस किया था। तो देखिए यहाँ पर मैं अभी आपको दिखाती हूँ एक कितना सॉफ्ट है, देखिए कितना सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। मैं ज़्यादा दबाऊंगी तो ये टूट जाएंगे, देखिए, इसलिए मैंने इसको हल्के से गुनगुने गर्म पानी में डाला। ध्यान रखना है वड़ों के लिए हमेशा आप गुनगुने गर्म पानी का ही यूज़ करें। तो देखिए यहाँ पर मैं ज़्यादा इसको दबाऊंगी नहीं क्योंकि फिर ये टूट जाएगा, शेपलेस हो जाएगा। और मैं आपको अब ये भी दिखा देती हूँ कि देखिए इडली वाले कितने अच्छे सॉफ्ट बढ़िया तरीके से बनकर रेडी हो गए हैं। देखिए अभी से ही बिल्कुल रुई के जैसे सॉफ्ट हैं ये। तो इन्हें भी मैं वो गर्म पानी में डाल दूँगी। दही वड़ों को जब आप पानी में सोक करते हैं तो पानी थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा, एक बात का ध्यान रखना है क्योंकि दही बड़े हैं ना वो पानी को सोक कर जाते हैं। तो देखिए अब है यहाँ पर फोर्थ और लास्ट तरीका दही बड़ों को बनाने का। यहाँ पर मैंने अप्पम का मोल्ड लिया हुआ है और उसमें मैंने टोटल 1 टीस्पून ऑयल हर सांचे में डाल दिया। मतलब सिर्फ 1 टीस्पून ऑयल लिया था और थोड़ा-थोड़ा करके सारे ही सांचों में डाल रखा है। अब यहाँ पर आपको छोटे-छोटे बॉल्स इस तरीके से ड्रॉप कर देने हैं। फ्लेम आपका लो टू मीडियम पे होना चाहिए और इसे अब हम ढक कर पकाएंगे, बीच-बीच में आपको चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर 2 मिनट तक बिल्कुल भी आपको इसको छेड़ना नहीं है क्योंकि ये नीचे से सेट हो रहे हैं।
दो मिनट के बाद आप इनकी साइड्स को चेंज करिएगा और अलट पलट करके आप इसको फ्राई करके निकालिएगा। तो देखिए ना कितने अच्छे लग रहे हैं, कितने छोटे छोटे से, बिल्कुल ज़्यादा ऑयल भी नहीं है आप देखिए यहाँ पर। तो अब मैं इसको दो मिनट के लिए बिल्कुल भी छेड़ूंगी नहीं, दो मिनट के बाद ही हम इसको फ्लिप करेंगे। आप चाहें तो इसे कवर करके भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे डाल दिए हैं। तो देखिए अभी यहाँ पर हो गया है दो मिनट, दो मिनट से ये पक रहे हैं, ये अच्छे फूल भी गए हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमने अपनी दाल को बहुत अच्छी तरीके से फेंटा था, तो दाल में एयर फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी तरीके से हुआ है, इसीलिए हमारे जो वड़े हैं वो इस तरीके से फूल रहे हैं। तो बस आपको अब इन्हें टर्न करते चले जाना है। देखिए किस तरीके से मैं टर्न कर रही हूँ। टर्न करने के बाद फिर से हम इसे दो मिनट के लिए दूसरी साइड से पकाएंगे। तो जैसे कि हम लोग अपने अप्पम वगैरह पकाते हैं ना ब्रेकफास्ट वगैरह में, जब हम लोग सूजी का अप्पम वगैरह बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आपको इसे फ्राई करके निकालना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने आज आपके साथ चार तरीके शेयर करे हैं वड़ा बनाने के। एक तो बहुत ही बेसिक और कॉमन और सबसे पुराना मेथड है डीप फ्राई करके बनाना, जो कि ज़्यादातर हर घर में बनाए जाते हैं उसी तरीके से। और जो लोग बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस है, ऑयल ज़्यादा फ्राई ज़्यादा खाना नहीं चाहते हैं आइटम्स, तो उनके लिए मैंने बाकी के तीन ऑप्शंस बताए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे बढ़िया तरीके से फ्राई हो गए हैं ये। तो टोटल इनको फ्राई करने में मेरे को छः से सात मिनट लगा है। तो बस अब मैंने इसे अपने जो मोल्ड है अप्पम मोल्ड, उससे निकाल लिया है। तो देखिए यहाँ पर आपको अलट पलट करके इसको फ्राई करना है हर जगह से। तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है, देखिए। तो बस अब मैं इसको एक एक करके निकाल लेती हूँ। तो चलिए अब हम लोग अपने दही बड़ों को सर्व करते हैं। तो देखिए प्लेट में मैंने सबसे पहले तो मीठा वाला दही जो हमने बनाया था ना, उसको इस तरीके से स्प्रेड कर दिया है। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप मैं बताने जा रही हूँ, जिससे कि आपके जो दही वड़े हैं बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बने रहेंगे। जब आप अपने दही बड़ों को पानी से निकालेंगे, उन्हें हल्का सा ही निचोड़ना काफ़ी रहेगा। उन्हें बिल्कुल निचोड़ के बिल्कुल ड्राई मत कर दिएगा, क्योंकि अगर आप उन्हें हल्का सा निचोड़ेंगे तो वो अंदर तक सॉफ्ट और स्पंजी बने रहेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और मेन स्टेप मैं आपको बता रही हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दही वड़े अंदर से बिल्कुल ड्राई ड्राई से रहते हैं, वो यही कारण होता है क्योंकि आप उसका सारा का सारा पानी बिल्कुल ही ख़त्म कर देते हैं, तो वो अंदर से दही वड़ा हमारा सॉफ्ट नहीं होता, स्पंजी नहीं होता, बिल्कुल ड्राई हो जाता है। तो आपको हल्का सा ही निचोड़ना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने चार तरीके आपको बताए थे दही वड़े कैसे बनाने हैं, वो चारों तरीके के दही वड़े मैंने यहाँ पर प्लेटिंग कर दी है। उसके ऊपर अब मैं लगा रही हूँ अपना मीठा वाला दही। तो देखिए दही चटनी आपको जितना चाहिए उतना ही आप लगाएं, उसका कोई भी मेजरमेंट नहीं है। उसके ऊपर मैंने यहाँ पर होम मेड इमली की खट्टी मीठी चटनी बनाई है। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा दोस्तों, ये इंस्टेंट चटनी है, बहुत ही अच्छी, सिर्फ 10 मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। मैं इसका लिंक दे दूँगी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देखिएगा, बहुत अच्छी चटनी है। उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर हरी चटनी डाली है, तो हरी चटनी भी ये होममेड है, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत अच्छी चटनी है दोस्तों। तो चटनी आप अपने हिसाब से, मतलब ज़्यादा कम उस हिसाब से आप इसमें डालिएगा।
यहाँ पर थोड़ा सा मैंने भुना कुटा ज़ीरा डाल दिया है और दो चुटकी यहाँ पर मैंने चाट का मसाला डाल दिया। तो हमारे बढ़िया से दही बड़े बनकर तैयार हो गए हैं। दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपको दही बड़े की चाट भी बता देती हूँ। तो सेम वही प्रोसेस है सब कुछ, बस प्लेटिंग में थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। यहाँ पर मैंने ऊपर दो तीन हरी मिर्च बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके रखी थी, वो काट के डाल दी है। थोड़ा सा यहाँ पर प्याज डाल दिया है मैंने, थोड़े से यहाँ पर टमाटर डाल दिए हैं। आप चाहें तो फ्रेश कोरिएंडर भी डाल सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा। और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं थोड़े से मिक्सचर डाल रही हूँ, मतलब सेव वगैरह जो होता है ना हम लोग के पास नमकीन, वो भी आप ऊपर से थोड़ा सा डाल दें। और बहुत बढ़िया सी हमारी दही बड़े वाली चाट बनकर रेडी हो गई दोस्तों। आप ये दोनों तरीका इस्तेमाल करके और सर्व करके देखिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी दोस्तों। आप किस तरीके से सर्व करना चाहते हैं ये आपके ऊपर है। मैंने इस तरीके से सर्व किया है, आप और भी क्रिएटिव तरीके से इसे सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये दही बड़ों की रेसिपी पसंद आई होगी। मैं यहाँ पर आपको अभी एक वड़ा तोड़कर दिखाती हूँ और देखिए कितनी आसानी से टूट गया है। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट स्पंजी। मैं आपके साथ एक और टिप शेयर करना चाहूँगी कि जब भी आप दही बड़ों को पानी से निकालते हैं, चाट बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो जब आप पानी से निकालें उन्हें ज़्यादा निचोड़िए मत, बिल्कुल ही पानी उसका ड्रेन मत कर दीजिए। उससे क्या होंगे, जो आपके दही बड़े होते हैं वो अंदर से बिल्कुल ही ड्राई हो जाते हैं। आप उन्हें पानी से निकालिए, थोड़ा सा प्रेस करिए, जो एक्सेस वाटर है सिर्फ वही निकालिए और बस उन्हें तुरंत दही में डाल दिए। उससे क्या होगा, जो अंदर का पोर्शन है दही बड़ों का वो बहुत ही ज़्यादा जूसी रहता है कि जैसे ही आप उन्हें मुँह में डालेंगे ना वो तुरंत ही घुल जाते हैं आपके मुँह में। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है, आप कभी भी दही बड़ों का पानी बिल्कुल ही ज़्यादा ना निचोड़ें, थोड़ा सा निचोड़ें और बाकी उन्हें इस तरीके से ही दही में डाल दें। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया सा हमारा दही बड़े बनकर आप रेडी हो गए। आप देख सकती हैं अंदर से कितना जूसी है। यही एक ट्रिक है कि ज़्यादा पानी को ना निचोड़ें आप दही बड़ों में से। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ये चारों वे जो मैंने आज आपके साथ शेयर करें आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अगली और अच्छी, ईजी और बहुत ही यूज़फुल रेसिपी के साथ आऊँगी। तब तक के लिए bye bye, tata, take care.